इस न्यूज इस को स्पॉंसिट बाइ प्रमुज्वैलस और गिफ्ट सेंटर पार्धीनगर, MRDC, हीना रोड, नापपूर नमस्कार मैं आच्छन लोखंडे, महराश्ट्रो टीवी 24 के देश विदेश में आपका स्वागत है नजर डालते हैं देश विदेश के कुछ प्रमुख समाचारों पर इंडे की राश्ट्रोपती पत के लिए उमिद्वार द्रोपती मुर्मू आज नामांकन दाखल करेगी वे संसब भवन के लिए रवाना हो गई है यहाँ वे संसब भवन में महत्मा गांधी, आमबेटकर और विर्सा मुंडा की प्रतिमाओ पर श्रधान जली देगी इसके बाद वे संसब भवन में से ही उनसे मिलने के लिए आए कई राज्यों के सेम से मुलाकात करेगी देश में कोरोना की 23 जोती रबतार डराने लगी है पिछले 24 गंटे में कोरोना के संक्रवन से 17,000 से अधिक नए मामले सामने आए देश में कोरोना की सूपर स्पीड के बीच एक्टिव केस की तादाद भी बढ़ती चारी है कोरोना के नए मामलोक में आए तेजी के साथ ही देश में एक्टिव केस की तादाद भी बढ़कर 90,000 और के करीब पहुच चुकी है गरेलुशेर बाजार के लिए यह सप्ता अभी भी अच्छा साबित हुआ है पिछले कुछ महिनों से जारी बिक्वाली के बीच एसे सप्ताह चुनिंदा रहे है जब बाजार फायदे में रहा हो सप्ता के अंतिन दिंग शुकरवार को भी बाजार के ने कारोबार की ठोश शुरुवात की बाजार खुलते ही बेसे सेंसेक्स पास सो अंग से ज़्यादा चड़ गया और एनसी निप्टी सो अंग से ज़्यादा मजबूत हुआ महराश्टर के राजनितिक संकट में शहो और मात का खेल जारी है एक तरफ बागी नेता एकनाच शिंदे का गूट लगातार मजबूत होता जा रहा है दुसरी तरफ विधायक एक एक करके उध्व ठाकरे से अलग होते दिख रहे है कलोई शिवसेना विधायकों की मीटिंग में पार्टी के सिर्फ 13 अमेले पहुचे थे जबकि महराष्ट्र में उनके 55 विधायक है यानि यह साप हो चला है कि बाकी 42 विधायक शिंदे के गूट के साथ है इससे 37 विधायक शिंदे के पास गुवाहाटी पहुच चुके है यानि अब शिंदे गूट पर दल बदल का आलून लागो नहीं होगा महराष्ट्र की सियासत में बदलते समीकर उनको समझने में बड़े-बड़े पॉलिटिकल जानकारों का माथा घूंबा हुआ है वजहे कि सियासी अखाडे में आपस में भिढ रहे बड़े-बड़े खिलाडी अगर एक तरफ शिंदे है तो दूसरी तरफ उधर ठाकरे और शरत पवार मुंबई से दूर गुवाहाटी का होटल महराष्ट्र की सियासत का सबसे बड़ा केंद्रबिंदू बना हुआ है क्योंकि गुवाहाटी से एक नाच शिंदे ने महराष्ट्र के सत्ता प्रतिष्टान को भिला दिया बाला साथ के जमाने में दहाडने वाले शिव से नाज बेबस नजर आ रही है देखे अब इस सियासत में आगे क्या होता है दिल्ली में विछले कुछ दिनों तक बारिश के बाद एक बार मोसम के बदलने के संभावना है मोसम विभाग की माने तो दिल्ली में आज आसमान साफ रहेगा वही तापमान में बड़ोतरी दर्ज की जा सकती है मोसम विभाग की मताबिक आज चोबिच जुन 2022 को दिल्ली में निन्योतम तापमान 25 डिग्री और अधिकतम तापमान 49 डिग्री रह सकता है रनवीर कपूर की अपकमिंग फिल्म शमशेरा अगले महीने रिलीज होने चारी है रनवीर इस फिल्म से चार साल बाद बड़े परदे पर वापसी करने वाले है फिल्म में अक्टर एक डकेट के रोल में नज़राएंगे जो अपने ट्राइब की आजादी के लिए लड़ाई लड़ता है इससे पहले भी फिल्मों में कई बॉलिवूड सेलेप्स ने डकेट के रोल प्ले किये है और भारती रिकर्व महीला तिरंदाजों ने कॉलिफेकिशन में खराब प्रदर्शन के बाद ब्रूस पतिवार को वापसी की और यहाँ चल रहे वर्ल्ड कप के तीसरी चरन के फाइनल में प्रवेश करने के अपना पहला पदग पका किया एक दिन पहले कॉलिफेकिशन दोर में सभी महीला तिरंदाज टॉप 30 से बाहर रही थी जिसे उन्हें 13 वी वरियता मिली थी लेकिन दिपिका कुमारी, अंकिता भकत और सिम्रंजित कौर की तिकडी ने फाइनल में पहुचने के सफर में युक्रेन, ब्रिटेन और तुर्की को हराया अब रविवार को फाइनल में उनका सामना चीनी ताइपे से होगा देश विदेश में वक्तों चला है, यही रुखने का देश दुनिया की ताजा तरिन खबरों के लिए देखते रहेंगे महराश्ट्र टीवी 24, नमस्कार नापुरवासियों हो जाईए तयार, वेदान सेल्स मेंस्वेर लाया है आपके लिए बिग सेल मानसुन धमाका, सबसे कम 20% और 50% की बड़ी डिसकाउंट के साथ मानसुन धमाका बिग सेल में आपको मिलेंगे ब्रैंड के गार्मेंट्स 20% और 50% की डिसकाउंट पर और आपकी होगी बड़ी बच्चत साथ ही बिग डिसकाउंट के साथ रिंकोट, शर्ट, टीशर्ट, जिनस्पैंट, टाउजर, लोर और अंडर कार्मेंट्स उपलब शर्ट की खरीदी पर पाए बाईवन, गेटवन फ्री ओफर मात्र पास सो 99 में पाए दो शर्ट तो चल्दी कीजिए और एक बार अवश्य भेट दे, उठाए बिग सेल का लाब हमारा पता वेदान सेल्स में रोड स्तिता बड़ी, आनंद बेकरी के पास नापुर वेडिंगरी और असंख्य वेराइटी सा भांडार तर आज़स अपल्या अनंदिक शनानना सुवर्ण में बनोने साथी आमचा शोरूम ला अवश्य भेट द्या आमसा पत्ता प्रमोच्वेलर्स और गिफ्ट सेटर, पारधीनगर, M.I.D.C. हिना रोड, नापुर